प्यारे साथियों नमस्कार। आइए जानते हैं सत्र 2024-25 के लिए चिराग स्कीम का फार्म किस प्रकार भरें। फार्म के राइट साइड में अफिक्स लेटेस्ट फोटोग्राफ लिखा हुआ है, यहाँ अपना पासपोर्ट फ़ोटो चिपकाएं। इसके नीचे student S R N number, S R N number आप अपने स्कूल से प्राप्त कर सकते हैं, ये लाइफ टाइम एक ही रहता है। इसके बाद admission number for office use, ये आपने नहीं भरना, ये विद्यालय के लिए होता है। टू the headmaster principal, यहाँ उस स्कूल का नाम लिखें जिसमें आप अपना फार्म भरना चाहते हैं। इसके बाद I request you to admit my son ward daughter, इसको क्लास से पहले वो क्लास भरें जिसमें आपका बच्चा अभी हुआ है, यानी जिसमें वो दाखिला लेना चाहता है। इसके बाद है नेम ऑफ स्टूडेंट, इसके लिए तीन कॉलम है। यदि बच्चे का नाम केवल जैसे राजीव है तो फर्स्ट नेम में भरें, राजीव कुमार है तो मिडल नेम भी यूज कर लें या सर नेम, और राजीव कुमार शर्मा है तो ये तीनों कॉलम हम भर देंगे। पॉइंट नंबर दो, पेरेंट्स नेम भर दें, अपने फादर का नाम, पिता का नाम। डेट ऑफ बर्थ में D D M M Y Y यानी दिनांक, महीना और वर्ष भरें और उसे शब्दों में भी लिख दें। पॉइंट नंबर पाँच, residential address with address proof, कोई आप एड्रेस प्रूफ लगाएं जहां आप रहते हैं। उसके बाद पॉइंट नंबर पाँच पर है आधार नंबर, पीपीपी नंबर, इनमें से कोई भी लगाएं। छः नंबर पर एनुअल इनकम, वो फैमिली आईडी से आप देख लें और वही भरें। सात number telephone number, email ID है तो वो भी भरें। आठ नंबर, यदि आप ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं तो आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए और वो छः महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। पॉइंट नंबर नौ में उस सरकारी स्कूल का नाम लिखें जिसमें आप पिछले वर्ष पढ़ते थे और पॉइंट नंबर दस अपने खंड का नाम लिखें। यह दाखिला फार्म प्राप्त करने के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में विजिट करें, वहीं आपको आपके ज़िले में खाली सीटों का ब्यौरा भी मिल जाएगा।
स्कूल में फार्म भरने के बाद यह रसीद अवश्य प्राप्त कर लें। इसके बाद यदि कुछ प्रश्न आपके रहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।